हेलो फ्रेंड्स, Gajab Maths पर आपका स्वागत है। हम लेकर आ गए नया एकदम ताज़ा एकदम फ्रेश टॉपिक जिसका नाम है UNIT DIGIT. इसको हिंदी में कहा जाता है इकाई अंक। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हैं लास्ट तक तो आपको थोड़ा सा भी प्रॉब्लम नहीं आएगा क्वेश्चन को हल करने में। मतलब आप क्वेश्चन देखा, जवाब दिया, सेकेंडों में जवाब देंगे, क्योंकि हम इतना खतरनाक बताने वाले हैं इसको UNIT DIGIT को। समझ गए? अगर आप कहीं भी हैं, घर पर हैं या बाहर हैं, रोड पर हैं, सड़क पर, पार्क में, स्कूल में, या पेड़ पर लटके हुए हैं, पेड़ पर चढ़े हुए हैं, मुझे नहीं पता, आपको ये पूरा वीडियो देखना है अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, कभी भी हमें किसी से रिलेशनशिप बनाना होता है तो ये बातें मालूम होनी चाहिए, क्या खाती है, क्या पीती है, कहाँ रहती है, किससे मिलती है, उसके पीछे कितने, ये सभी बातें पता होनी चाहिए, तभी हम रिलेशनशिप बना सकते हैं, वरना गलत है। उसी प्रकार हमें पता होना चाहिए कि UNIT DIGIT कहते किसे, इकाई अंक किसे बोला जाता है। तो ये पते नहीं तो कैसे होगा। तो सुनिए, किसी भी संख्या का अंतिम अंक इकाई अंक कहलाता है। हमने क्या बताया, किसी भी नंबर का लास्ट वाला डिजिट इकाई अंक कहलाएगा, UNIT DIGIT कहलाएगा। जैसे समझिए, हमने एक नंबर लिखा दो चार छः आठ पाँच सात, ये हमने एक संख्या लिख लिया। पूछ रहा है इसका UNIT DIGIT कितना होगा, तो किसी भी संख्या का अंतिम अंक सात है, यही हमारा हो जाएगा UNIT DIGIT. क्लियर है? इसी तरह पढ़ते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, इसी तरह तो बोलते हैं। लास्ट वाला अंक क्या कहलाएगा, UNIT DIGIT. समझ में आ रहा है? एक क्वेश्चन का बेसिस पर समझते हैं। हमने लिखा चौबीस प्लस छत्तीस प्लस पैंतीस प्लस सैंतीस। अब बताइए इसका UNIT DIGIT कितना होगा। तो कुछ नहीं करना है, जोड़ देंगे। जोड़ना है तो सभी अंक को नहीं जोड़ना है, हमें इकाई अंक निकालना है तो इकाई अंक ही जोड़ेंगे। मतलब तीन, मतलब इकाई अंक को छोड़कर बाकी कोई भी अंक दिया होगा उससे मतलब नहीं है हमें। इसका इकाई अंक कितना है, सैंतीस का इकाई अंक सात, पैंतीस का पाँच, छत्तीस का छः, चौबीस का चार, ये सभी क्या है, इकाई अंक है। तो इन्हीं को जोड़ना है। तो सात प्लस लिखेंगे, पाँच प्लस लिखेंगे, छः प्लस चार। अब जोड़िए, छः चार दस होगा, दस पाँच पंद्रह सात बाईस हो जाएगा। क्लियर है? हमें इकाई अंक निकालना है तो बाईस का इकाई अंक कितना है, दो है, तो यही हमारा हो जाएगा UNIT DIGIT. समझ में आ रहा है सबको? क्लियर होगा। इसको सेकेंडों में कैसे हल करेंगे समझिए। सात इकाई अंक निकालना है, सात पाँच बारह, बारह का इकाई अंक कितना होगा, दो, दो और छः कितना होगा, आठ, आठ होगा, आठ चार कितना होगा, बारह, बारह का इकाई अंक दो, तो हमारा आ गया दो UNIT DIGIT. सेकेंडों में हल कर देंगे, देखें कितना जल्दी। एक और क्वेश्चन लेते हैं हम, चौबीस गुने बत्तीस गुने चौंतीस गुने सैंतीस। क्लियर है? अब देखिए इसका इकाई अंक निकालना है तो कुछ नहीं करना है, UNIT DIGIT लास्ट वाला अंक लेना है। सात, इसमें चार है, सात है, दो है, चार है, इन्हीं को गुना कर दीजिए, बाकी अंक को छोड़िए। सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस का UNIT DIGIT आठ, तो आठ लिखेंगे। फिर आठ से आठ दूना का सोलह, सोलह का UNIT DIGIT छः, छः चौका चौबीस, चौबीस का UNIT DIGIT चार, तो ये हमारा गया UNIT DIGIT चार।
क्लियर है, समझ में आ रहा होगा सबको, हमको पता है क्योंकि बहुत बढ़िया से हमने बताया है, किसी को दिक्कत नहीं हो रही होगी। देखिए हमने ही तो जाना बेसिक, मतलब UNIT DIGIT होता क्या है, लेकिन एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं उस पर अब बात करेंगे। अब चलते हैं मेन मुद्दे पर। हमने UNIT DIGIT को तीन टाइप में बांटा है। अगर आप तीनों टाइप जान जाते हैं, मतलब बिल्कुल सीख जाते हैं, एकदम धकाधक बनाने लगते हैं, तो आप कहलाएंगे फादर ऑफ UNIT DIGIT. तो पहला टाइप देखते हैं। देखिए पहला टाइप में है अगर जीरो एक पाँच और छः, ये चार अंक जीरो एक पाँच छः इकाई अंक के स्थान पर है, मेरे बात पर ध्यान दीजिएगा। अगर ये चारों अंक इकाई अंक के स्थान पर रहे और इसका पावर ऑड रहे या इवन रहे, सम संख्या रहे या विषम संख्या रहे, पावर पर, पावर में, क्लियर है, तो इस संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे समझिए हमने लिया एक संख्या पच्चीस पच्चीस, क्लियर है, इसके ऊपर हमने पावर ले लिया दो चार छः सात, इसका पावर देखिए हमने लिया पच्चीस, इसका पावर चौबीस सड़सठ है, क्लियर है। देखिए UNIT DIGIT पहले चेक करना है, UNIT DIGIT क्या है पाँच, तो हमने बताया था पाँच, पाँच है। इसका पावर इवन रहे या ऑड रहे, तो पहचानिए इवन या ऑड है, तो जाहिर सी बात है UNIT DIGIT ही देख लेते हैं पहले हम। सात है तो सात कौन सी संख्या भैया, विषम संख्या है, तो विषम संख्या है, तो विषम संख्या रहे तो पाँच में कोई परिवर्तन नहीं रहेगा, इसका UNIT DIGIT हो जाएगा पाँच, आंसर। क्लियर है, समझ में आ रहा है। एक और समझते हैं, हमने लिया इकतीस, इसका पावर है छत्तीस पैंपन तीन और दो ले लेते हैं, इतना पावर में दिया है। इसका UNIT DIGIT निकालना है, कैसे निकालेंगे, तो कुछ नहीं करना है, पहला संख्या यहाँ पर देखना है, पहला UNIT DIGIT क्या है, एक है, तो एक है, तो एक के ऊपर इवन रहे या ऑड नंबर रहे, एक के ऊपर इवन रहे या ऑड नंबर रहे तो कोई परिवर्तन नहीं आता है। तो पहले चेक करिए इवन या ऑड है, इवन संख्या है, दो इवन संख्या है, तो दो इवन संख्या है तो एक क्या हो जाएगा आंसर हमारा UNIT DIGIT. क्लियर होगा, सबको समझ में आ रहा होगा। एक बड़ा सा क्वेश्चन लेते हैं, जैसे समझिए चार तीन दो छः प्लस तीन दो चार तीन जीरो, इस तरह संख्या रहे और इसके ऊपर पावर दिया रहेगा तीन दो चार छः पाँच तीन दो सात, इस तरह संख्या दे रहा है। और पूछा है इसका UNIT DIGIT बताइए कितना होगा, तो इसका पावर इतना थोड़ी ना करेंगे, पहले पहचानना है कि इकाई अंक कितना है, छः है, और इसमें कितना है, जीरो है, तो इधर है छः, ये जीरो है, तो इसका रूल क्या होता है, कोई भी संख्या रहे, ऑड या इवन रहे, चेंज नहीं होगा। तो पहले चेक करिए कैसी संख्या है, इवन नंबर है, छः क्या है, इवन नंबर है, दो से भाग लग जाएगा तो छः के छः हो जाएगा, प्लस इसमें क्या है, जीरो है, जीरो यहाँ है, तो देखिए जीरो को ऊपर ऑड संख्या रहे या इवन संख्या रहे, हमें कोई मतलब नहीं है, जेम का त्यों रह जाएगा। मतलब सात कौन सी संख्या है, ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर जीरो के ऊपर आता है तो क्या होता है, जीरो, तो छः और जीरो में तो छः हमारा हो जाएगा UNIT DIGIT. बताइए किसी को दिक्कत है इसमें? नहीं ना, तो पहला टाइप खत्म। इसी तरह से क्वेश्चन आते हैं, बस आपको पहचानना है UNIT DIGIT कितना है। अगर UNIT DIGIT इस चारों में से कोई भी रहा, कोई भी दिया होगा तो उसके ऊपर पावर देखेंगे, इवन या ऑड है। अगर ऑड रहेगा या इवन रहेगा तो कोई चेंज ही नहीं होगा। पाँच रहेगा तो पाँच ही रह जाएगा, छः रहेगा तो छः रह जाएगा, सात सात नहीं, एक रहेगा तो एक, जीरो रहेगा तो जीरो। क्लियर होगा? ये हमने जान लिया, पहला टाइप खत्म। देखिए किसी को दिक्कत है इसमें, किसी को भी दिक्कत नहीं होगा। अगला टाइप चलते हैं टू पर। अगर चार और नौ UNIT DIGIT की जगह पर है और इसके पावर में ऑड नंबर या इवन नंबर दे दे तो इसका इकाई अंक कैसे निकालेंगे समझिए। अगर चार रहेगा, क्लियर है, ऑड पावर रहेगा, ओ से ऑड पी से पावर रहेगा तो चार होगा, इवन पावर होगा तो छः होगा। क्लियर है। नौ रहेगा तो नौ के लिए ऑड पावर रहेगा, ऑड पावर रहेगा तो नौ होगा, इवन पावर रहेगा तो हो जाएगा हमारा एक। समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं, समझा रहा हूँ, पहले याद कैसे करेंगे ये समझिए। चार के लिए ऑड पावर चार, नौ के लिए ऑड पावर नौ, मतलब ऑड के लिए तो सेम है, चार और नौ ही हो जाएगा। सिर्फ इवन के लिए याद करना है, इवन के लिए छः याद रखिए और नौ पर इवन रहेगा तो एक होगा। समझिए कैसे होगा ये। एक क्वेश्चन पर हम बनाते हैं, हमने एक संख्या लिया दो चार छः सात पाँच नौ, इतना बड़ा संख्या है, इसके पावर में है एक तीन नौ। बताइए इसका पावर माने UNIT DIGIT कितना होगा, बता सकता है कोई? कुछ नहीं करना है, पहले चेक करना है UNIT DIGIT की कौन सा है, नौ दिया है, UNIT DIGIT नौ है, UNIT DIGIT नौ है, तो नौ के ऊपर चेक करिए ऑड पावर है कि इवन पावर है, तो ऑड के नौ के ऊपर ऑड पावर या इवन पावर है, नौ से पता लगा लेंगे, UNIT DIGIT ही चेक कर लेते हैं। नौ को ऐसी संख्या है, ऑड नंबर है, तो नौ के ऊपर ऑड नंबर आएगा, नौ के ऊपर ऑड नंबर आएगा तो नौ हो जाता है, तो नौ आंसर, तो UNIT DIGIT हमारा नौ हो गया। क्या दिक्कत है? कुछ भी दिक्कत नहीं है भैया, समझिए जल्दी से। देखिए एक और नंबर लेते हैं, चार तीन पाँच सात चार, इसके ऊपर एक तीन दो चार लिख देते हैं। देखिए इसका UNIT DIGIT निकालिए, कैसे निकालेंगे? सबसे पहले क्या चेक करना है, UNIT DIGIT चार, चार कौन सी संख्या है, इसमें क्या है चार, और चार के ऊपर अब चेक करिए ऑड नंबर या इवन नंबर, चार के पावर ऑड या इवन, चार के पावर है ऑड या इवन, तो इवन पावर है, चार कैसा पावर है, इवन पावर, चार के ऊपर इवन पावर रहेगा तो कितना होगा छः, तो हमारा छः आंसर हो गया।
समझ में आ रहा है, एकदम आसान, इससे कोई आसान नहीं बता सकता कोई। देखिए अब एक बड़ा क्वेश्चन लेते हैं, हमने लिया चार तीन दो छः पाँच सॉरी नौ के पावर एक सौ बत्तीस प्लस दे रहे हैं। अगला है तीन दो चार छः नौ के पावर एक सौ तैंतीस, इस तरह दे दिया है। अब पूछ रहा है इसका UNIT DIGIT निकालिए। देखिए कैसे निकालना है। सबसे पहले चेक करिए नौ है UNIT DIGIT नौ, नौ के पावर कौन सा है, ऑड या इवन है, तो इवन है, तो नौ के ऊपर इवन पावर आएगा, नौ के ऊपर इवन पावर आएगा तो एक होगा, तो एक प्लस इसमें चेक करिए नौ है, नौ है, नौ के ऊपर ऑड पावर, नौ के ऊपर ऑड पावर, नौ के ऊपर ऑड पावर आएगा तो नौ होगा, तो नौ, इसको जोड़ेंगे तो आएगा दस, लेकिन हमें UNIT DIGIT निकालना है तो जीरो हो जाएगा, जीरो हमारा UNIT DIGIT आंसर। अरे क्या दिक्कत है, कुछ भी दिक्कत नहीं। इसी तरह कोई भी क्वेश्चन को हल करते रहिए, एकदम धड़ाधड़ बनेगा क्वेश्चन, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। टाइप टू भी खत्म हो गया, टाइप तीन समझते हैं। टाइप तीन में मजा आ जाएगा। आपने सीख लिया जीरो एक पाँच छः चार और नौ इकाई के स्थान पर है और पावर में ऑड या इवन पावर दे दे तो इसका UNIT DIGIT आप सेकेंडों में निकाल देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन इसके अलावा और भी अंक है, वो कौन कौन सा अंक है भैया, दो तीन सात और आठ, ये अंक बच रहा है। अगर ये इकाई के स्थान पर है तो इसका UNIT DIGIT कैसे निकाला जाएगा, देखिए एकदम आसान है, उससे भी आसान है। कुछ नहीं करना है, जो नंबर है, कोई नंबर दिया है उसका पावर या ऑड या इवन कोई भी पावर दे दे, यानी नंबर कोई भी पावर दे दे, तो कुछ नहीं करना है, जो पावर आएगा उसमें चार से हम भाग देंगे, जो रिमाइंडर आएगा उसका पावर करेंगे, हमारा आ जाएगा UNIT DIGIT. समझिए यहाँ कैसे, हमने लिया दो तीन चार पाँच और सात, ठीक है, इसका हम पावर लेते हैं एक सौ उनतालीस। अब इसका निकालना है हमें UNIT DIGIT, कैसे निकाला जाएगा, तो पहले चेक करेंगे इसका इकाई अंक कितना है, सात है, सात है, सात है, तो इसका रूल क्या होता है, चार से भागा देना है, तो इसको चार से भागा देंगे, पावर को चार से भाग देंगे तो चार तीन बारह कितना होगा एक, शेष कितना बचेगा एक, फिर उन्नीस, नौ उतरेगा तो हो जाएगा उन्नीस, तो चार छः को सोलह, रिमाइंडर आया तीन, तो सात के ऊपर तीन, यानी जब इसका सात के तीन वाली गुणा करिएगा तो आएगा हमारा UNIT DIGIT तीन, हो गया आंसर। क्या दिक्कत है, थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं होगा। देखिए एक और एग्जाम्पल समझते हैं, तीन तीन सात पाँच चार आठ, ठीक है, और इसका पावर लेते हैं बड़ा सा एक तीन पाँच चार दो, तो और लेते हैं सात, इतना बड़ा लेते हैं पावर। अब बताइए क्या होगा, कुछ नहीं करना है। देखिए सबसे पहले इसको चार से भाग देंगे, लेकिन ये चार से भागा देना भी एक बड़ा बात हो जाएगा। तो चार का भाग देने का रूल होता है, क्या होता है, लास्ट दो अंक को ही भाग दिया जाता है, मतलब कितना भी बड़ा हो अगर चार से भाग देना हो तो लास्ट दो अंक को भाग दे दीजिए, ठीक है, लास्ट। तो चार से भाग देंगे तो कितना होगा, चार छक चौबीस, चार छक चौबीस आएगा, चार छक चौबीस, चौबीस में घटाएंगे सत्ताईस में से तीन आएगा, तो आठ के पावर तीन, इसका निकालेंगे तो आठ टाइम चौंसठ कितना, चार आठ चौके बत्तीस यानी दो, ये हमारा गया यूनिट, UNIT DIGIT. क्या दिक्कत है, कुछ भी दिक्कत नहीं है इसमें।
हल कर देंगे सेकेंडों में। एक बड़ा सा सवाल लेते हैं, उसमें बताते हैं। आपके सामने एक बड़ा सा क्वेश्चन है, इसमें तीनों टाइप मौजूद है, एक, दो और तीन। अगर आप इसको हल कर देते तो आपका लाएंगे बादशाह, और आपका तीनों कॉन्सेप्ट भी क्लियर है। देखिए कैसे हल किया जाएगा। सबसे पहले क्या करते हैं, UNIT DIGIT चेक करें। UNIT DIGIT कितना है, दो है। इकाई अंक कितना है, दो है। तो बाकी अंक से हमें कोई मतलब नहीं है, बाकी अंक को छोड़ दीजिए। अगर दो रहता है और पावर रहेगा तो इसका UNIT DIGIT kaise nikalte hain, जो पावर रहता है उसको चार से भाग देते हैं। तो चार से भाग देने का भी रूल होता है, दो से दो अंक को ही भाग देना है, तो चार से भाग देंगे पच्चीस में कितना, चार से चौबीस, रिमाइंडर है एक, दो के पावर एक प्लस। फिर क्या कर रहे हैं, नौ है, नौ UNIT DIGIT, नौ है, बाकी अंक से कोई मतलब नहीं है, नौ रहता है और इसका पावर दे दे ऑड या इवन। जब ऑड नंबर आता है तो क्या होता है नौ, जब इवन रहेगा तो क्या होगा एक, तो नौ के पावर इवन पावर है तो एक हो जाएगा हमारा प्लस। देखिए UNIT DIGIT चेक करिए, पाँच है, बाकी अंक से कोई मतलब नहीं है, पाँच रहेगा, ऑड नंबर है या इवन नंबर है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पाँच के पाँच ही हो जाएगा प्लस। देखिए इसमें चेक करिए क्या है UNIT DIGIT, सात है, इससे कोई मतलब नहीं है, सात रहता है और तो इसका रूल क्या होता है, चार से भाग देंगे तो चार से दो ही अंक को भाग देना है, इक्यासी को चार से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, रिमाइंडर कितना बचेगा, सात के पावर एक। क्लियर है। देखिए दो करेंगे तो दो हो जाएगा, एक पाँच सात, इसका सात ही रहेगा, तो सात पाँच बारह और तीन कितना होगा पंद्रह, तो पंद्रह का UNIT DIGIT पाँच, यही हमारा UNIT DIGIT आ गया आंसर। बताइए क्या दिक्कत है, सेकंडों में नहीं हल कर देंगे, बस यहाँ प्लस हो सकता है, कहीं माइनस हो, कहीं गुणा हो सकता है, तो कोई हल कर देगा, गुणा भाग करना है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। I hope समझेंगे। अगर थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।